अस्ट्रेलिया में पिछले दू हफ्दों में प्रशासन ने लाखों मदमक्यों को मार दिया है। आप सोच रहे होंगे कि ऐस्ट्रेलिया सरकार ये कदम क्यों उठा रही है। तो इसका कारण है खतरनाक पेरसिटिक प्लेग। ये बीमारी अभी तेजी से आस्ट्रेलिया में फैलती जा रही है बीमारी न फैले इसलिए आस्ट्रेलियाई सरकार ये खदम उठा रही है दरसल उस्ट्रेलिया में पिछले हफते ही सिडनी पोर्ट के पास वारे एक शित्रों में विरवा माइट डिटेक्ट किया गया इससे उस्ट्रेलिया में करोडो रुपे की शहद इंडस्ट्री को नुकसान पहुचने का डर सता रहा है इसके सामनी आने के बाद मधुमक्खी पालन से जुड़े लोगों को अलर्ट जारी किया गया है हालात ऐसे बन गये हैं कि मधुमक्खी पालन केंद्रों को लॉक्डाउन के तहट रखा गया है आस्ट्रेलिया इस शेहद इंडस्ट्री काउंसल के अनुसार न्यू कास्टल में मधुमक्की पालक किसी भी छत्ते या मधुमक्की पालन से जुड़े उपकरन को खेत्र के अंदर या बाहर नहीं ले जाते हैं आस्ट्रेलिया उन कुछ देशों में रहा है जो विरोवामाइट के प्रसार को रोकने में सफल रहा है विरोवामाइट को दुनिया भर में मधुमक्यों के लिए बड़ा खत्रा बताया जाता है लेकिन इस बार औस्टेलिया में विरोवामाइट पैर पसारने में सफल रहा है क्या है विरोवामाइट? विरोवा माइट तिल के आकार का पेरसिटिक कीट है जो मधमक्यों के छटों पर हमला करता है और मधमक्यों को नुकसान पहुचाता है ये लाल भूरे रंग का होता है ये छोटा सा कीट मधमक्यी पालन को तबाह करने के लिए काफी होता है ये मधुमक्यों से ही दूसरी मधुमक्यों तक पहुँचता है या मधुमक्यों के पालन में इस्तिमाल होने वाले उपकरणों से एक जगे से दूसरी जगे पहुँचता है मधुमक्यों की कम होती संख्या के लिए भी विरोवा माइथी जिम्मेदार है विशेशग्यों की माने तो मधुमक्यों की घट्टी संख्या के लिए विरोवामाइट ही जिम्मेदार है विरोवामाइट्स बड़ी मधुमक्यों को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं ये लारवा और प्यूपा की मदद से प्रजनन करते हैं इनकी संख्या जब बढ़ जाती है तो ये मधुमक्यों को कमजोर करने और उनमें कई बीमारियां फैलाने के कारण बनते हैं इस वीडियो पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कॉमेंट सेक्षन में हमें जरूर बताएं और देश और दुनिया की खबरों के लिए सब्सक्राइब करें आज तक